कि हेलो शुर्य आंज कैसे हो आप लोग आई होब बहुत अच्छे होंगे और आप जिस भी एक्जाम की प्रेपरेसिंट कर रहे हैं पहुत अच्छे से कर रहे होगे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलबे ग्रूप डी में मैतमेटिक्स के जितने भ सब्सक्राइब करते हैं आपको कहीं पर भी ऐसा सिफ्ट वाई सेलूशन नहीं मिलेगा अगर आपने देखना है रीजनिंग और जीएस का तो मेरी प्लैलिस्ट में जाकर जरूर विजिट कीजिएगा और देखिएगा कोशन कितने अच्छे हैं वाई सिफ्ट अगर आपने ए इजी कोशन है बहुत सारे बहुत ज़्यादा इजी है रेल भी ग्रूब डी किया पेच्छा तो इसमें लेवल अच्छा था इसलिए मैं इसको करा रहा हूं चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे और जिसकिसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक क्योशन का बहुत अड़ी कोशन है आराम से बता लोगे इस को सब क्या हो जाएगा सिंपल AC कर ना है एकम पांच हो जाएगा और दो कह रही था तो फिर 7 हो जाएगा वो और अब देखेंगे पॉइंट 6 डिजिट 6 डिजिट बात पॉइंट लगाना आपने एक दो तीन यानि कि तीन डिजिट और लगा लेते हैं तो यहां पर लग जाएगा यानि कि 30 आएंगे और एक जिरो कट जाएगा क्यूंकि पॉइंट के बाद अगर कोई डिजिट है और उसके बाद 0 का कोई महात्व नहीं होता है तो तीन 30 आएंगे और 71 इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा यानि की ऑपसा नंबर डी इस कोशन का राइट अंसर हो जागा चलिए िसकोशन का अंसर बताइए रहा हुद इजिक वे दोस्तों कभी आप कोशन की लेंध पे मत जाया करो लैंध बहैं ज्यादा हो जितनी बड़ी होगी उतना ही easy question होगा चलिए question को पढ़ते हैं और शॉल्फ करते हैं पाइप A और B C यानि कि तीन पाइप हैं एक साथ चलने पर वह एक टंकी को चार घंटे में भर देते हैं यदि तीनों पाइपों को एक साथ चलाए जाएगा तो वह एक टंकी को चार घंटे में भर देंगे ठीक है और पाइप A और B से दुगना तेजी से यानि कि B से दुगना भी अगर एक भर रहा है तो यह दुगना भरेगा ठीक है चलिए यहां तक की बात आपके समझ में आ गई होगी और पाइप C ए से दुगने तेजी से भरता है अच्छा पाइप जो सी है ये वाला ये ए से दुगना तेजी से यानि कि ये चार भरेगा फिर ठीक है अगर वो चारों भरते हैं अगर वो चारों को एक साथ खोल दिया जाता है यानि कि इन चारों को प्लस कर देंगे तो 6 और 7 हो जाते हैं चारों को एक साथ खोल दिया जाता है, तो ये चार घंटे में पानी भरते हैं, यानि कि ये वारा चार से इसको मल्टिप्लाई कर दिंगे, यानि कि जो टंकी की छम्ता है, वो 28 लीटर की है, यानि कि 28 लीटर उसमें पानी आता है, चलिए अब भरवाना किसने था 28 पानी है टोटल टोटल चमता हमने निकाल लिया ना 28 आ गई अब भरवाना था ए अकेला एक ही चमता कितनी थी दो निकाली थी ना हमने 20 से दुगनी थी तो दो से सी इसको डिवाइट करेंगे तो आजाएगा 14 14 इसका राइट अंसर हो जगा यहकोप आपके समझ में आ गया हुगा अगर फिर भी समझ में नहीं आया है तो वीडियोक को थोड़ा सा रिवज्च कीजेंगा और फिर देखेगा ज़्यादा टफ नहीं था समझ गयी हो चलिए इसटन का आंसर क्या हो सकता है C चलिए मैं बताताया हम इसको यह साई आंसर यानि की शने यह मोवाइल फॉन को चोहतर सो ब्यासि रुपे में बेच का 16% लाब कमाती है फॉन की लागत पूछिया इस में अच्छा जो बैलू दिये 16% की यानि की एक सो सो वैलू दिये कभी भी हमें लाब होता है तो वह सौम एड होता है और अगर घान ही होती है तो 100 में लेस होती है क्योंकि 100 हमारा लागत मुल होता है हमेशा चलिए 84 82 हो गया ये 84 82 को 116 से इसको डिवाइट करेंगे और 100 इसकी वैलू हो जाएगी 100 की वैलू निकालनी है चलिए इसको काट लेते हैं ये काट लीजिए 5 और 5 बार जाएगा ये दो से काटते हैं पांच और एक यहां चले जाएगा यानि कि 58 बार दो से चले जाएगा और फिर इसको काटते हैं फिर यह जाएगा पांच तीन और एक यहां पर साथ और यह चार और एक यानि कि 3741 और 58 आ गये हैं इसको काट लेते हैं एक बार पहले चलिए जल्दी से करते हैं इसको यह आया था से तीस सो एकतालीस वट्टा अच्थावन इंटू हंड्रेट ठीक है इसको 29 से काट लो दो बार जाएगा इसको 29 से काटेंगे तो यह 139 बार जाएगा दोस्तो ठीक है मैंने काट के देख लिया है आप भी देख लीजिगा रीचेक जरूर कीजिगा इसको 2 से काटेंगी यह 50 बार जाएगा जब 50 की इससे मल्टिप्लाई करेंगे 139 की 50 से मल्टिप्लाई करेंगे तो देखो 45 होगा नौपंजे 45 के 5 आगए ठीक है और पांच दूना 10 और एक 4 हासिल आ गए ठीक है बिल्कूल और पांच एक हम पांच और एक हासिल 6 हो गया और एक यह 0 आ गया चली इस कोशन का उप्सन नमबर 3 राइट अंसर था चली इसका बताईए इस कोशन का राइट अंसर क्या हो सकता है जल्दी से देखिएगा इसमें यह जो सिरीज दी है और पूछा है इसका माध्यक क्या होगा माध्यक आपको पताईए जो संक्या डिजिट बीच में रहती है पहले सिरीज भाई लिखेंगे इसको क्रम में यानि कि सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा और फिर जो बीच में अगर दो डिजिट आती है देखो बीच ओ बीच में अगर एक डिजिट आएगी जैसे एक कोई संक्या है तेरा डिजिट है तेरा डिजिट आ जाती है अगर टोटल डिजिट तो छे और छ 6 पहले और 6 बाद में जो बीच में आईगी वही माध्यम होगा वही माध्यक होगा आप समझ गए होंगे क्या होगा यानि कि 6 डिजिट इसमें डिजिट गिन लेते हैं 12 बारा डिजिट है तो बीच वाली दो डिजिट इस संक्या की माध्यक होगी बीच वाली दो डिजिट जो 6 चटे और साथ में नंबर पर होगी चली 5 पहले निकाल लेते हैं एक यह भी कट गया अब प्र 5 के बाद क्या आए गए को किरब में 12 और फिर 32 फिर 34 और फिर 51 ठीक है पांच निकल गई आप 6 और 7 इसको और इसको 57 और 57 को एड करेंगे और 2 से डिवाइट कर देंगे ठीक है 57 प्लस 57 को add करेंगे और Two से divide कर देंगे तो प्लस एक 57 बचेगा इस question का right answer है 57 प्रतीसत चक्करवर्ती ब्याज से निवेस किया है तीन वर्स बाद उसे लाब जो प्राप्त होता है वो है 1952 रुपे प्राप्त होता है उसने कितनी रासी उधार लिया यानि कि मूलधन पूछा है चलिए तीन वर्स में कितना परतिसत भी आ जोगा वो निकाल लेते हैं 10 परतिसत की तरद से तीन वर्स में लिये तो 10 प्लस 10 ए प्लस बी का फॉर्मूला है आपको सभी को पता है यह आसानी से 10 प्लस 10 हो जाएगा इन्टु हंड्रेट यानि कि इससे यह कट जाएगा तो यहां पर यह 20 आ गया 20 परतिसत दोस्तों अगर दो साल के लिए होती तो 20 परतिसत तीन साल के लि कटा हंड्रेट आई होप आप इधर दिखाई नहीं दे रहा हो डंग से चलिए दुबारा से लिख लेते हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी यहां पर लिखते हैं पर 20 फिर 10 फिर 20 इंटु 10 ए प्लस बी वाला है आपको पता होगा इस फॉर्मूली के बारे में इंटु हंड्र इस प्लस टैन और इंटु टैन और अपको अपको और अपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आ रहे होगी एक जीरो से एक जीरो कट गया आप यहां पर यह कितना हो जाएगा चलिए इसको स्वाल्फ करते हैं ठीक से सौरी स्फेंड्स मैंने थोड़ा पहले वाले गलत कर दिया था क्योंकि ग को मैंने एट करने में थोड़ी Mिस्टेक करी थी 10 प्लस 10 प्लस 10 और इंटू 10 और अपॉन 100 ठीक है एक 0 से 1 0 एक 0 से 1 0 यानि कि यहां पर 1 बचेगा ना मैंने इसको एड़ किया था 20 आगिया था और एक यह 1 एड़ करना पड़ेगा तो 21 आएगा ठीक है तो 21 से निकालेंगे हम दूसरा 21 प्लस 10 प्लस 21 इंटू 10 अपॉन 100 ठीक है चली एक 0 से 1 0 बिलकुल कटेगा चाहिए है अब यहां पर यह वाला जो 21 से कटेगा नहीं तो पॉइंट लगा देंगे बीच में यह 10 भी है ठीक है इन दोनों को जोड़ देंगे तो यह हो जाएगा 31 31 और 2.1 यानि कि 33.1 33.1 उसका ब्याज रेट हो जाएगा यानि कि जो लाब प्राप्त होगा वो 33.1 का प्राप्त होगा बहुत तीन बर्सों में चली साथलनट ब्याज का तो आपको पता ही है 9 3 3 3 वर्स दिये हैं तो सीधे 9 से 3 की गुणा करेंगे तो 27 पर हो जाएगा ठीक है 27 पर 39 से गुणा कर दो तो 27 हो जाएगा चलिए 27 माइनस 33.1 इसका जो डिफरेंस दिया है यह जो दिया है यह दिया है 1952 बहुत 100 ट्रिक्स से करा रहा हूं दोस्तों मैं आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी ऐसी 100 ट्रिक्स क्यूंकि इस को अगर वेसिक से बनाऊंगे तो बहुत लौंग जाएगा चलिए इसका डिफरेंस देख लेते हैं कितना आएगा 33 सताई 6.1 डिफरेंस आ रहा चलिए दोस्तों एक बार और इस कोशन को देखिएगा इस कोशन को थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है जो हमने यह किया था 61 और यह बता रहा था 1952 को ठीक है चलिए एक जीरो यह यहां पर पॉइंट था ना वह पॉइंट को हटा कि हमने यहां पर एक जीरो ले लि जाएगा और एक जीरो यह आ जाएगा और इसकी जब इससे मल्टिप्लाई होगी तो डवल जीरो यह आ जाएंगे यानि इस कोशन का जो सही अंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 32,000 ठीक है चलिए आई होप आप समझ गए होंगे अब आप इस कोशन का राइट अंसर क्या होती है और उसे अगर 12% लाब कमाना हो तो फुस्तक कितने में उसे बेचनी पड़ेगी देखी दोस्तों कभी भी हानी होती है या लाब होता है वो हम हमेशा बट्टे में लिखते हैं 100 में घटा कर या जोड़कर घटाएंगे तब हानी होगी जोडएंगे तब जब लाब ह अब लिखेंगे जब हमको लागत मुल पता करना होगा या फिर लाब पता करना होगा तो हम सौ में जोड़के गुणा में लिखेंगे चलिए देखते हैं कैसे लिखेंगे 1782 गुणा 100 नहीं लिखेंगे क्योंकि हमें 12% लाब कमाना है तो 112 की वैल्यू चाहिए हमको 100 की वैल्यू तब चाहिए होती जब हमको लागत मुल निकालना होता यह वाली हानी हो रही है तो फिर हानी हो रही थी न इतने को बेचने पर बेचने पर हानी हो रही थी तो 72 यहां पर आ जा काते हैं नो अठे भातर यानि आठ बार जाएगा नो से इसको भी काटेंगे ये नो एक नो एक ही बार जाएगा और यहाँ पर कितना बचेगा दोस्तों यहाँ बचेगा आठ ठीक है न्हीं आठ नो आठ बचेगा यहाँ पर आठ अगर यहाँ पर लगाएंगे तो 98 हो जाएगा नो नम्मा 181 यानिए की एक बार नो बार जाएगा और फिर यहाँ पर कितना बचेगा दोस्तों आठ बचेगा यानिकी आठ था और 112 गुड़ा में था चली इसको यह काटेंगे तो आठ एकमाट और तीन बज़ गया आठ चौक पती चौदा चौदा की जब 198 से मल्टिप्लाई करेंगे तो इसका राइट अंसर आएगा 2772 ठीक है चली आई होब आपने कर लिया होगा बड़े ही आसानी से पताईए इस संक्या का आपने मौसव बताना है यानि की महात्म समावर्तक हाइस्ट फैक्टर बताना है आपने बताईए कल भी इस क्यों को हमने क्या था ऐसा क्यों को मैंने बताया था इजी तरीक ayts कोुचन के करने का इसकोे क्रूशन को करेंगे तो इन दोनों का difference ले लेंगे 140 और 196 का difference होता है 58 58 इन में नहीं है 58 highest common factor होता अगर होता इसमें से तो 58 right answer होता लेकिन ये नहीं है तो इसका आदा करेंगे इसका आदा करेंगे तो 28 हो जाएगा और 28 इस question का right answer होगा कुछ mistake हो रहा एक minute हाँ दोस्तों थोड़ा सा mistake हो गया था यानि इन दोनों का difference लेंगे तो 56 आएगा 56 का आदा करेंगे ताब 28 आएगा दोस्तों मैं 58 समझ जा था कोई नहीं sorry गलती हो जाती है कभी कभी चलिए इस question का answer 28 हो जाएगा और बताइए इस question का right answer क्या होना चाहिए एक दुकानदार प्रती पुस्तक 125 की दर से 8 पुस्तके खरीदता है और 6 पुस्तके 150 प्रती दर की पुस्तकों से बेशता है ठीक है बेशता है और दो पुस्तक बेशता है 128 प्रती दर की से तो उसमें कुल कितने प्रतीसकत का लाव होता है उसे चलिए question बहुत ही ज्यादा easy है कुछ नहीं है question में आप बिल्कुल भी confuse मत होगी का देखते हो 125 की गुणा करेंगे 8 से 8 पंजे होता है 40 8 दूना 16 फिर 0 आजाएगा 4 हांसिल 8 एकम 8 और 2 यानि की 10 तीक है यानि की 1000 रुपे उसका हो गया उसने जो खरीदा है उसका मुल चलिए आप बेचने वाला मुल लगा लेते हैं 6 पुस्तकों को 6 पुस्तकों को उसने बेचा है 150 रुपे में तो 15 चका सीधा 90 होता है और ये 900 और 2 पुस्तकों को बेचा है उसने 28 28 रुपे में तो यहां से इसकी दुग निकल लेंगे तो होता है 156 सौरी 256 को जब एड करेंगे तो 1156 हो जाएगा ये और उसने खरीदा कितने में था 1000 में खरीदा था और 1156 में बेच दिया बताइए दोस्तों उसको कितने रुपे का लाब हुआ अई होप आप समझ गए होंगे उसको 156 रुपे का लाब हुआ है 156 में यहां पर लिख देता हूँ 156 का लाब हुआ है कितने पर 1000 पर इंटू हंड्रेट चलिए इसको द्वारा करते हैं चलिए 156 रुपे का लाब हुआ था ना उसे बिल्कुल प्यार से समझेगा 156 का लाब हुआ था कितने पर 1000 रुपे पर कॉष्ट हमेशा नीचे आती है परतिसत में चैंज करेंगे इसलिए इंटू हंड्रेट कर देंगे 2-0 से 2-0 जाएंगे बिल्कुल जाएंगे यहां पर नहीं कटेगा समझेगा 11 इसके बाद होती घरा और इसके बाद पंडरा नहीं पंडरा नहीं होती है तो 15 भी काऴ को हम नहीं करेंगे 17 और फिर 19 21 नहीं होती है 7 और 3 से कट जाती है तो फिर 23 हो जाएगी 23 चलिए यहाँ पर लिख देता हूँ मैं 23 चलिए इनको add करेंगे और इसको इसका माद दे पूचा है तो इसको 5 से ही divide कर देंगे चलिए 4 हो जाएँगे यह 4 और 7 हो दे हैं 11 और 11 और 9 20 होते हैं 20 हो 23 होते हैं यानि कि 3 यहाँ पर जाएगा 2 केरी चलिए जाएगा 1 2 3 4 और 4 और 2 6 6 और 2 7 8 यानि 8 83 से 5 का डिवाइट लगाएँगे क्योंकि 5 संक्याँ कमाद निकालना था तो 5 एक कम 5 यानि एक बार चले गया 3 यहाँ पर बच गया 6 बार चले जाएगा फिर 3 बच जाएगा फिर 0 लगाएँगे पॉइंट लगाएगे फिर 5 यानि 16 पॉइंट नहीं 6 बार जाएगा ना 16 बार जाएगा 16.6 यानि कि 16.6 इस कोश्चन का राइट अंसर हो जाएगा अप्शन नमर 2 चलिए इस कोश्चन का राइट अंसर क्या होना चाहिए तिरकॉण की तीन भुजाओं की लंबाई 8 सेंटीमीटर, 13 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर है बीपरीत बीपरीत सिर्श बिंदूओं की संगत लंबों का अनुपाद क्या होगा दोस्तों मैं इस कोश्चन को बहुत इजी तरह से बताऊँगा तो आप सोच भी नहीं सकते हो इतना इजी है यह कोश्चन और वैसे यह लॉंग मेथट से है अगर करोगे तो आप मैं इसको बहुत ज़्यादा सोट्रिक से अगर जब भी ऐसा कोश्चन बनता है तो आपको क्या करना है देखिएगा देखो हमको तीनों का निकालना है तो जिस संक्या का निकालना है पहले आठ का निकालना है तो आठ को काट देते हैं इन दोनों की मल्टिप्लाई कर दे जब तेरा की मल्टिप्लाई इससे करेंगे तेरा धाम तेरा धाम होता एक सो तीस बिल्कुल आ गया चली आब इसका निकालना है तो इसको कर दिंगे 138104 यानि कि इस कोशन का यह राइट अंसर हो जाएगा आई होप आप बिल्कुल समझ गयोंगे चली इस कोशन को बताईएगा कि एक टंकी को एक नल पांच घंटे में भर सकता है और बी नल शे घंटे में खाली कर सकता है यदि सभी नलो को एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी को पूरा भरने में कितना समय लगेगा बहुत इजी कोशन है दोस्तों चली ए पांच में भर सकता है और बी छे में भर सकता है और सी जो है माइनस कर रहा है तो फिर यहां पर माइनस का चिन लगा दि डिटेगा और पास से ये जाएगा तीन बार थिंखें नहीं सौरी दस से अगीजा आप Stay CC और यह जो है यह तो ट्यक्त की चंःता है यानि की तो इतना पानी आ जाता है चलिए तीनड खाली हो रहा हैो और यह दौनों भरह रहा है तो यह पर intre जाएंगे और एक लैस हो जाएगा जली इन दोरों को जोडते हैं 11 में से जब 3 जाएंगे तो बचेगा आठ चलिया प्राइट लगा देते हैं लिए तीस का डिवाइट आठ से लगाएंगे तो बचेगा चलिए दो से कार्ट देते हैं इसको 15 और नीचे बचेगा 14 नीचे बचेगा 205 सेकेंड में 245 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म पार करती है ट्रेन की गती क्या होगी कुछ नहीं करना है आपने दोस्तों किलोमेटर अपरती घंटा में चैंज करना है बस इन दौनों का अगर ट्रेंड जा रही है तो इन दौनों का डिफरेंस ले लेंगे शौरी थोड़ा प्रफ्लम हो जाता है चलिए बताएं इन दोनों का difference ले लेंगे जल्दी से चलिए देखी कैसे करेंगे पहले इन दोनों का difference ले लेंगे यानि कि यह जो digit है यह 14.5 और 20.25 पंचीस में से घटा दिंगे 14.5 जब इसको घटाएंगे तो यह बचेगा यहां पर यहाँ पर 72 यानि 75 बच जाएगा और यहाँ पर 5 यानि ठीक है चलिए मैंने जल्दी से solve कर दिया यह चलिए और इन नौनों का difference ले लेंगे यानि 245 मैं से 130 को खटाएंगे तो 115 बच जाएगा 115 यह बच गया और 5.75 यह बच गया इसको change करेंगे किलोमेटर परती घंटा में 18 बच पांच से इसको डिवाइट कर दिंगे चलिए एक 0 घटाएंगे दो 0 उपर एक 0 से 2 0 उपर घट जाएंगे ठीक है यहाँ पर एक पॉइंट काटेंगे तो 2 0 उपर बढ़ेंगे 5 से इसको simple 5 से इसको डिवाइट कर दिंगे 5 से पहले इसको पांच फिर जाएगा एक बार और यहाँ पर दो बचेंगे तो यह पांच 115 चले जाएगा पांच से और यह पांच चो का बीस और पांच चो का बीस तीन बच गए अब जब तीन यहाँ पर लगेंगे तो पांच 6 बार चले जाएगा और एक 0 आ जाएगा यानि यहां 115 है य चार सो साट और एक सो फंद्रा ठीक है और यहां पर अठारा बचा दाना कुल चली इसको तेश्स से काट लेते हैं यह पांच बार कटेगा तेश्स से यह दो बार और एक जिरो कट जाएगा पांस से चार बार करेंगे तो बाहतर किलोमेटर पर ती घंटा इस कोशन का वीडियो देखिए दो खलकी वीडियो नहीं देखिए तो चाहिए प्लेलिस्ट में देखिए गा उस वीडियो को बिल्कुर उसमें भी काफी अच्छे कोशन दे तो एक्यू है प्लस बीक्यू वाला फॉर्मुल्ला लग रहे क्या होता है आपको पता दो is quare plus be square और माइनस A B बिल्कूल सिम्पल है देखो A square plus B square minus A B और यहाँ पर भी यह हो जाएगा यहाँ पर यह वाला है न देखो यहाँ पर Q है यह वाला और यह A की इसके बराबर होता है ठीक है A Q plus B Q के बराबर यह होता है चलिए हम यह लिख सकते हैं अगर इस मैंसे हम एक एक भार निकाल दें, एक A भार निकाल दें और एक B भार निकाल दें, समझ रहे हो ना बात को, यानि कि A प्लस B अगर भार निकाल देंगे, तो ये भी स्कॉयर बचेगा और ये भी स्कॉयर बचेगा, तब फॉर्मूला क्या बचेगा देखिए, तब के नीचे लिखाए a square plus b square minus a b अब इससे यह पूरा कट रहा है इससे यह पूरा कट रहा है a plus b बचाए a 7 था और b 3 था तो और यह इनको जोड देंगे 1.7 सॉरी 7 नहीं था 1.7 था और पॉइंट थी था जब यह 0 इसको जोड़ेंगे तो यह 0 आ जाएगा और एक हांसिल जले जाएगा यानिकी 2 इस question का right answer हो जाएगा बीच नहीं है पॉइंट बीच में है तो इस question का right answer हो जाएगा आई होप आप समझ गेंगे question बहुत इसी था चलिए इस question का right answer बताएगे इस question का right answer क्या हो सकता है निम्लिक स्नेड़ी में अगला पत बताना है आपने चलिए बताएगे यहां पर difference देखिए 63 और 71 में कितना plus हो रहा है 63, 71 में 8 plus हो रहा है बिल्कुल हो रहा है फिर यहां पर देखिए कितना plus हो रहा है छे plus हो रहा है बिल्कुल हो रहा है फिर यहां पर देखिएगा कितना plus हो रहा है फिर कहोगे आप 8 plus हो रहा है फिर यहां पर देखिएगा 95 और यह है 111 111 है यहां पर कितना plus हो रहा है चलि हां सोरी एक बार दुबारा देखिएगा यहां पर कितना प्लस हो रहा है यहां पर आठ प्लस हो रहा है फिर यहां पर कितना प्लस हो रहा है यहां पर सोला प्लस हो रहा है दोस्तों पहले मैंने आठ पिलस होगा 119 इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा इस पूरी सिरीज का सबसे एज़ी कोश्चन यह वाला है देखिएगा आप देखिएगा मैं जूम कर दे रहाँ थोड़ा कि कंपनी एक्स वाइजेट ने लगबक रूप में खुल आई जो प्राप्त किये एक लाग पचासच़ उम्मेद आफ पच्चीस परसुन नहीं निकाल सकते हो देखिएगा और 25 बट्टा 100 100 इसली करेंगे कोई प्रतिसत निकालना है चलिए बताइए अगले कोश्चन का राइट अंसर क्या होगा बहुत इजी कोश्चन है दोस्तों इसको सिंपल ही कुछ नहीं एड करना है देखिए बहुत से स्टुटेंस को एड करना नहीं आता है तो पॉइंट जहां पर लगा है पॉइंट लगा लिजिए फिर पॉइंट वाली डिजिट इधर लिखिए और बिगर पॉइंट वाली डिजिट इधर पॉइंट यहां पर लगा है दो डिजिट यहां पर आएंगी फिर पॉइंट यहां पर लगा है जीरो आएगा फिर दो डिजिट आजाएंगी फिर एक पॉइंट लगा चली मैं इसको उपर लिख देता हूं क्यूंकि प्लस करना है तो उपर नीचे से कोई दिक्कत नहीं है तू यह अब इसको शिंपल सा एट कर दो देखिए यहां पर फाइव आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा यहां पर फाइव आ जाएगा यहां पर टैन का फिर जीरो आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा फिर यहां पर भी वन आ जाएगा बिल्कुल आ जाएगा फिर एक यहां पर जाएगा six आजाएगा और पॉइंट का ऐसे ही का ऐसे ही लग जाएगा यानि आपके समझ में आ रहे होंगे सारे कोशन जो भी कोशन समझ में नहीं आ रहा है कमेंट जरूर कीजिएगा मैं आपको पूरा बताऊँगा कि कैसा क्या था मैंने वो कोशन चलिए इस कोशन को होता ही है बहुत ही इजी कोशन है और इसके बाद साइद एक दो कोशन और हैं बस दो कोशन और इसके बाद फिर वीडियो को समाप्त करेंगे वीडियो काफी लॉंग हो गया है दोस्तों चलिए इसको इसमें समझाने में टाइम लग जाता है मैत में तो कॉपरेट कीजिए दोस्तों चलिए देखिएगा 64 का क्यूं है तो क्यूं 64 हम लिख देते हैं तीन बार क्यूं है तो क्यूं का मतलब भी तीन बार होता है तीन बार लिख दिया नामने चलिए 64 को 3 बार लिख दिया मैं इसको इधर लिख दिता हूं यह बट्टे में तो कुछ नहीं एक करके इसको बट्टे में 8 को भी 3 बार लिख दिंगे सही है चलिए इसको भी बट्टे में एक बट्ट करके लिख दिंगे 16 को दो बार मैं यहां पर लिख देता हूं दोस्तों यहां पर 16 को यह है तो सब बट्टे में ही लिखा जाएगा चलिए आई होप आप समझ गये होगे 16 को 64 और 16 से फिरी चार बार जाएगा 4 टैम जा रहा है ना सही है और फिर एक 8 से यह चले जाएगा 8 बार एट एट जा 64 होता है चलिए अब 8 से एक एट पुरा कट गया और एक 4 से यह 2 टैम जाएगा और 2 से यह 2 टैम यानि कुल सॉल्फ करेंगे तो 2 आ जाएगा और 2 की पावर में कुछ नहीं है तो 1 तो होता है यह दोस्तों इस कुशन का इसकी पावर में जितना भी है उसमें एक प्लस करेंगे गुणा इसकी पावर में चार है तो एक प्लस करेंगे इसकी पावर में 6 है तो एक प्लस करेंगे यानि कि यह साथ हो जाएगा यह पांच हो जाएगा और यह च्छे हो जाएगा च्छे हो जाएगा च्छे होते हैं और तीस सत्य होते हैं 210 ठीक है यानि तीस से गुणा करेंगे हम साथ की तो साथ या 21 और एक जीरो आ जाएगा वैसे 210 इस कोश्चन का राइट अंसर हो जाएगा चलिए आगे देखते हैं आज की वीडियो का लाश्ट कोश्चन है दोस्तों जल्दी से करेंगे वीडियो काफी लॉंग हो गया है चलिए पढ़िए इस कोश्चन को कर लिया होगा आपने रीना द्वारा 16 परिक्षाओं में प्राप्त अंक उसका ओसत अंक दे दिया है 26 और स्रिया द्वारा अब तक की प्राप्त अंकों का ओसत 24 है लेकिन उसने अब तक केवल 12 परिक्षाए दिये उसक का ओसत बताना है आपने कितना ओसत लाना होगा तब वह रीना के बराबर हो जाएगी कोश्चन को आपने वकू भी समझ लिया होगा चलिए इसको जब इससे डिवाइटी करेंगे 16 16 कितना होता है दोस्तों 16 85 16 96 96 जाएंगे हांसिल 9 लगेगा 16 दूनी 32 होता है 329 कितना होता 41 यानि इसको इससे मल्टिप्लाई करके उसके टोतल जो अंख है उसके 416 है अब देखिए गा 12 परिक्षाओं में इसने कितना अंक यानि कि शिर्या ने 12 परिक्षाओं में 24 पिर Fortnite 24 ओसत अंक दिया है लिया है तो इसने कितना अंक प्राप्त गया है 12 चौंक 48 होता है यानि क कि 2828 में से 416 मेंने यह 2028 घटा देंगे तो इसके बराबर आजाएगा बिल्कूल आ जाएगा चलिए 16 में से 16 में आच जाएंगे तो बचेंगे आठ यहां पर 0 बच गया है दोस्तो चलि कोई यहीं 0 बच गया है तो एक kemen लेंगे 10 हो जाएगा यह पूरा और दो बचेंगे और फिर यहां पर तीन बचाएं फिर यहां पर यानि 128 बचाएं एक 128 चार पर एक्साम में बताना है तो 4 से डिवाइट लगा दिंगे 4-7 जब हम इसमें आपके समझ में नहीं आ रहा है आपके समझ में आता है मैं द्वारा से सौन्फ करोंगा चल ये वीडियो को लाश्ट करें यहीं पर कल और मैंत की वीडियो के साथ मिलेंगे यग और नई शिप्ट के साथ और नई को सब्सक्राम देखें लिए सबका धन्यवाद और दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा शेर जरूर कर दिया गरो एक दो फ्रेंड्स को अपने ताकि मुझे मैं थोड़ा मॉटिवेट रहूं और मैं ऐसी वीडियो बनाते रहूं आपके लिए चलिए बाबाये टे क्यार